देखने में ये जितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में भी यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगता है। ये है Sahajankisabzi यानी कि drumsticks. इसे आप किस नाम से जानते हैं comment करके ज़रूर बताएँ।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्चना, welcome to my channel Foodship. अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, share करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और चैनल को subscribe ज़रूर करें। बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो आइए बनाते हैं इसे।
Drumsticks यानी sahjankisabzi बनाने के लिए मैंने लिया है 250 ग्राम Sahajan. आजकल इसका मौसम है ना, तो ये मार्केट में आपको बहुत आसानी से मिल जाता है और जिसे ये पसंद होता है वो तो इसे ख़रीदे बिना नहीं रहता है। तो पहले तो इसे पानी से साफ़ कर लें, उसके बाद दो ढाई इंच के टुकड़े में इस तरीके से छोटा-छोटा काट लें। बहुत ज़्यादा हमें इसे छोटा नहीं करना है क्योंकि इसका जो खाने का तरीका होता है वो अलग होता है। तो इसी के साथ मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का आलू, इसे भी मैंने लंबा काट लिया है। अब इसे एक साइड रख देते हैं और इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। अब एक ब्लेंडर ले लें और उसमें डाल दें दो मीडियम साइज़ के प्याज। इसी के साथ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच लहसुन, आठ दस लहसुन की कलियाँ उसको इस तरीके से बारीक करके डाल दें। आधा इंच अदरक का टुकड़ा डाल दें। एक छोटा चम्मच जीरा डाल रही हूँ। एक छोटा चम्मच इसमें काली मिर्च डाल दें। इस सब्जी में बहुत सारे मसाले नहीं डाले जाते हैं, बहुत लिमिटेड मसाले होते हैं इसमें। और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच भींगा हुआ सरसों। सरसों के दानों को मैंने 10-15 मिनट के लिए पानी में भिगो दिया था ताकि ये सॉफ्ट हो जाए, उसके बाद इसका पेस्ट हम अच्छा बना सकते हैं। तो थोड़ा सा पानी डाल दें और एकदम फाइन पेस्ट इसका तैयार कर लें। अगर आप सिल बट्टे पर सरसों को पीसते हैं ना तो सरसों जो है बहुत ही अच्छा उसका पेस्ट तैयार हो जाता है। लेकिन ब्लेंडर या ग्राइंडर में क्या है कि हमें थोड़ा ज़्यादा चलाना पड़ता है क्योंकि सरसों के दाने बाकी चीज़ों के साथ पेस्ट बनाने में थोड़ा समय लगता है। तो बस मैंने अच्छी तरह इसे पीस लिया है। अब इसे एक साइड रख देते हैं। अब एक पैन गरम करें और उसमें डाल दें 4 से 5 चम्मच तेल। मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ, आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। गरम हो जाने दें। उसके बाद इसमें थोड़ा सा मेथी, थोड़ा सा जीरा डाल दें, 2-3 खड़ा लाल मिर्च डाल दें। आप चाहें तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हींग डाल दें। कोई भी सब्जी बना रहे हो हींग का इस्तेमाल आप ज़रूर करें, पेट के लिए अच्छा होता है। हल्का सा इस तरीके से कवर करें। उसके बाद जो हमने पेस्ट तैयार करके रखा है उसे डाल दें। ये हमने कवर इसलिए नहीं किया है कि ये कैमरे के ऊपर छींटे पड़ेंगे, ये छींटे हमारे ऊपर पड़ सकते हैं, इसलिए बड़ी सावधानी से ये काम करें क्योंकि जो प्याज होता है वो गीला होता है, तो जैसे ही हम उसको गर्म तेल में डालते हैं तो वो छटकने लगता है। तो उससे आप इस चीज़ को आप बहुत सावधानी से करें।
तीन चार मिनट तेज़ आंच पर भून लें। उसके बाद इसमें डाल दें एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक काट कर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है मैंने, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है एक चम्मच और लाल मिर्च पाउडर स्वाद के अनुसार डाल दें और नमक भी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दें। बस मीडियम से हाई के बीच में फ्लेम को करें और इसे दो से तीन मिनट के लिए पहले भून लें। इस तरीके से दबाते रहें ताकि ये जो टमाटर है वो अच्छी तरह गल जाए। बस दो मिनट मैंने इसे भून लिया है। अब इसमें जो Sahajan और आलू हमने काट के रखा था उसे डाल दें और दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसी तरीके से हम चलाते रहेंगे थोड़ी थोड़ी देर पर, ताकि ये जो मसाले हैं ना Sahajan और आलू के साथ अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। सूखी सब्ज़ी बनाना हो या ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाना हो, अगर जो भी सब्ज़ी आप बना रहे हो मसाले के साथ अगर दो तीन मिनट आप भून लेते हैं ना तो जो सब्ज़ी का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है। आप चाहें तो इसे सूखा भी बना सकते हैं। सूखा बनाने के लिए क्या है कि आप एक कप या आधा कप पानी डालें और धीमी आंच पर इसे ढककर छोड़ दें। उससे क्या है, ये सब्ज़ी सूखी हो जाएगी। और लेकिन मैं इसे बना रही हूँ ग्रेवी वाली, क्योंकि ये जो सब्ज़ी है Sahajan की ना, ये ग्रेवी में ज़्यादा मज़ा आता है। बस अब इसको मैंने दो से तीन मिनट तक भून लिया था। अब इसमें पानी डाल रही हूँ। पानी भी मैंने करीब दो से सवा दो सौ एम एल के करीब डाला है। पानी इतना डालना है कि ये जो Sahajan और आलू है ना, बस इसके ऊपर हल्का लेयर रहे पानी का, बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है, नहीं तो ये बहुत पतला हो जाएगा। बस थोड़ा सा और डाल देते हैं। बस गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम के बीच में करना है और ढककर इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये Sahajan और आलू अच्छी तरह पक नहीं जाता है। तो इसे इसी तरीके से छोड़ देते हैं। इसे चलाने की भी ज़रूरत नहीं है कि ये नीचे से लगेगा। और वैसे तो ये नॉन स्टिकी बर्तन है, बीच में आप चला भी सकते हैं। तो अब एक बार देख लेते हैं, करीब दस बारह मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। सब्जी तो ये बनकर तैयार हो चुका है। मैं आपको तोड़ कर भी दिखाती हूँ कि ये गला है कि नहीं गला है। देखिए ये जो Sahajan है ना बहुत ही अच्छी तरह पक चुका है। आलू भी चेक कर लेते हैं। वैसे आलू जो है बहुत ही जल्दी गल जाता है। बस ये भी गल चुका है। ये जो सब्जी है ना एकदम तैयार हो चुका है। अगर आपके पास धनिया पत्ती है तो इसमें थोड़ा सा आप डाल दें। मेरे पास अभी धनिया पत्ती नहीं है घर में। थोड़ा सा इसके ऊपर ना लास्ट में हमें डालना है आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर जो है आप मसाले के साथ न डालें, लास्ट में डालें जब सब्जी बन जाए। तो बस ये हमारा Sahajan और आलू का एकदम टेस्टी मज़ेदार सब्जी बनकर तैयार हो चुका है। इसे आप सिंपल रोटी के साथ, चावल के साथ जैसे मर्जी सर्व करें, यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपने कभी ये ट्राई नहीं किया है ना तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर बना कर देखें, आपको बहुत पसंद आएगा।
उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। और देखिए इसका कलर जो दिख रहा है ना, ये थोड़ी देर बाद जब चार से पाँच मिनट बाद आप सब्जी को देखेंगे ना, उसका कलर जो है इसी तरीके से दिखेगा, क्योंकि इसमें हमने काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला था। तो सब्जी देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। comment करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.